Hello dear students, welcome to my channel BK Munna Lal. आज मैं आपको class tenth English prose reader book First Flight के lesson three Two Stories about Flying के part 1 His First Flight से top 5 short answer type questions discuss करने वाला हूँ। स्टूडेंट्स, यदि अभी तक आप मेरे चैनल पर नए हों तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप मेरे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन प्राप्त कर सकें। आइए शुरू करते हैं top 5 short answer type questions from His First Flight. First question है, why does young seagull afraid to fly? छोटा सीगल उड़ने से भयभीत क्यों होता है? आंसर है, young seagull was afraid to fly because he felt that wings would not support him and he would fall from a great height. छोटा सीगल उड़ने से भयभीत था क्योंकि उसने महसूस किया कि उसके पंख उसे सहायता नहीं करेंगे और वह बहुत ऊंचाई से नीचे गिर जाएगा। क्वेश्चन सेकंड है, when did the young seagull got over his fear of flying over the sea? When did the young seagull get over his fear of flying over the sea? छोटे सीगल को सागर पर, समुद्र पर उड़ान भरने के भय से विजय कब मिली? कब उसका डर दूर हुआ? समुद्र पर उड़ान भरने के भय पर छोटे सीगल को विजय कब प्राप्त हुई? और करके भी क्वेश्चन पूछा जाता है, how did the seagull get over his fear of the water? समुद्र के ऊपर उड़ने के भय पर छोटे सीगल को किस प्रकार विजय प्राप्त हुई? आंसर है, the young seagull got over his fear of flying over the sea when his mother taught him a bitter lesson. छोटे सीगल को समुद्र पर उड़ने के भय पर विजय तब प्राप्त हुई जब his mother taught him a bitter lesson, जब उसकी माँ ने उसे एक बिटर कहते हैं कड़वे को, बहुत ही कड़वा पाठ पढ़ाया। His family left him alone on the ledge to starve. उसके परिवार ने उसे लेज मीन्स चट्टान पर, अकेले ही चट्टान पर भूखा मरने के लिए छोड़ दिया। स्टार्व कहते भूख से मरना, भूखा मरने के लिए उसे उसके परिवार ने अकेले ही चट्टान पर छोड़ दिया था। By seeing her mother with food his hunger increased. अपनी माँ को भोजन के साथ देखकर उसकी भूख इंक्रीज मीन्स बढ़ गई, बहुत बढ़ गई। So he was forced to attempt his first flight. इसीलिए वह अपनी पहली उड़ान भरने के लिए बेबस हो गया था। क्वेश्चन थर्ड है, how did young seagull start flying? How did the young seagull start flying? छोटा सीगल, छोटे सीगल ने अपनी उड़ान किस प्रकार शुरू की? और करके क्वेश्चन पूछा जा सकता है, the sight of food maddened him. भोजन के दृश्य ने उसे पागल कर दिया। What does this suggest? ये क्या सुझाव देता है? आंसर है, the young seagull was maddened by hunger. छोटा सीगल भूख से पागल हो गया था। When dived at the piece of fish in his mother's beak. जब वह अपनी माँ की चोंच में मछली के टुकड़े को देखकर उसकी ओर झपटा, उसकी ओर उसने छलांग लगाई। But he fell outward and downward with a loud scream. परंतु वह बाहर की ओर नीचे जाते हुए जोर की चीख के साथ गिर गया। When his mother swooped माना झपटना, अपवर्ड, जब अपवर्ड मीन्स ऊपर की ओर, जब उसकी माँ ऊपर की ओर झपटी, ही फॉलोड हर, उसने उनका अनुसरण किया। And thus he started flying, और इस प्रकार उसने उड़ना प्रारंभ कर दिया। क्वेश्चन फोर्थ है, why did young seagull not want to fly with his parents? छोटा सीगल अपने माता-पिता के साथ क्यों नहीं उड़ना चाहता था? और करके क्वेश्चन आता है, why did the young seagull not go with the rest of his family? छोटा सीगल अपने परिवार के साथ क्यों नहीं गया? आंसर है, the young seagull did not want to fly with his parents. छोटा सीगल अपने परिवार के साथ उड़ना नहीं चाहता था क्योंकि because the long stretch of sea and its depth frightened him, क्योंकि समुद्र के लंबे विस्तार और इसकी गहराई ने उसको डरा दिया था। फ्राइटेंड मीन्स डरा देना, भयभीत कर देना। So he could not gather courage to fly with his family. इसलिए वह अपने परिवार के साथ उड़ने का करेज मीन्स साहस नहीं जुटा सका। क्वेश्चन फिफ्थ है, how did the young seagull and his family celebrate his first flight?
यंग सीगल और उसके परिवार ने उसकी पहली उड़ान का जश्न किस प्रकार मनाया? सेलिब्रेट मीन्स जश्न मनाना। आंसर है When the young seagull started flying, जब छोटे सीगल ने उड़ना शुरू किया, he was filled with joy. जब छोटे सीगल ने उड़ना शुरू किया तो वह he was filled with joy, वह आनंद से भर गया था। His family came near him, उसका परिवार उसके पास आ गया था। They were flying around him, भी उसके चारों ओर उड़ रहे थे। They screamed with joy, वे आनंद से चिल्ला रहे थे। एंड प्रेज्ड हिम, और उसकी प्रशंसा कर रहे थे। They even offered him piece of dog fish to eat, उन्होंने उसे एक डॉग फिश नाम की मछली का पीस खाने का भी ऑफर दिया था। आशा है स्टूडेंट ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। इस वीडियो के अंत में मैं अन्य लेसन्स के Top-05 Questions का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां जाकर आप उन क्वेश्चंस को अच्छे से तैयार कर सकते हैं। Thanks for watching. फिर मिलते हैं नेक्स्ट Top-05 Questions के साथ।